Hello everyone, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में colorimeter या फिर colorimetry के बारे में स्टडी करेंगे। इसके पहले की वीडियो में हम pHmeter के बारे में स्टडी किए हैं। अगर आपको pHmeter के बारे में स्टडी करनी हो तो आपको इसका लिंक, इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा। तो आज हम स्टडी करते हैं colorimeter के बारे में। colorimeter एक ऐसा डिवाइस है जिसकी मदद से हम किसी कलर सैंपल सॉल्यूशन में किसी सॉल्यूट का कंसंट्रेशन पता करते हैं। मीन्स हमारे पास कोई सॉल्यूशन है तो उसमें कोई सॉल्यूट का कंसंट्रेशन कितना है हम उसको पता करने के लिए, मीन्स उसको डिटरमाइन करने के लिए हम colorimeter का यूज करते हैं। colorimeter एक डिवाइस है। ये क्या है? एक डिवाइस है और इस टेक्निक को हम बोलते हैं colorimetry. Colorimeter, a colorimeter is a device that is used in colorimetry. Means colorimeter एक डिवाइस है जिसका यूज हम colorimetry टेक्निक में करते हैं। मीन्स इसमें जो colorimeter है वो एक डिवाइस है, मीन्स एक इंस्ट्रूमेंट है और colorimetry इस मतलब इंस्ट्रूमेंट या फिर डिवाइस का एक टेक्निक है जिसको बोलते हैं colorimetry. Colorimeter is use to determine the concentration of a known solute in a given solution. Means हमें, हमारे पास एक सॉल्यूशन रहेगा, मीन्स हमारे पास एक कलर सैंपल सॉल्यूशन रहेगा, हमें उसमें ये डिटरमाइन करना है, मीन्स हमें उसमें ये पता करना है कि ये सॉल्यूशन हमारे पास जो है इसमें कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट कितना है, मीन्स सॉल्यूट कितनी मात्रा में इस सॉल्यूशन में प्रेजेंट है, मीन्स सॉल्यूट का कंसंट्रेशन क्या है, हमको अगर ये पता करना है तो हम इस, इसके लिए colorimeter डिवाइस का यूज करेंगे। मीन्स हमारे पास एक सैंपल सॉल्यूशन है, हमें ये जानना है कि इसमें कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट क्या है, मीन्स जो कलर कंपाउंड इसमें कितने प्रेजेंट हैं, तो इसके लिए हम colorimeter डिवाइस का यूज करेंगे। By measuring its absorbance of a specific wavelength of light. Means हमारे पास जो सैंपल सॉल्यूशन है, सैंपल सॉल्यूशन कैसा है, कलर सैंपल सॉल्यूशन है, उससे हम कुछ एक वेवलेंथ की लाइट पास कराएंगे। मीन्स हम इससे विजिबल रेंज की लाइट पास कराएंगे, यही लाइट, यही विजिबल रेंज की लाइट हम सैंपल सॉल्यूशन से पास कराएंगे और सैंपल सॉल्यूशन कुछ लाइट को एब्जॉर्ब करेंगे और जितना लाइट को एब्जॉर्ब करेंगे उतना ही अमाउंट में कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट उस सैंपल सॉल्यूशन में प्रेजेंट रहेगा। तो सपोज करिए कि क्यूवेट में हमारे पास सैंपल सॉल्यूशन है, मीन्स सैंपल सॉल्यूशन कैसा है, कलर सैंपल सॉल्यूशन क्यूवेट में है। क्यूवेट एक बीकर जैसा स्ट्रक्चर है, बीकर लाइक स्ट्रक्चर है, इसमें हमारा सैंपल सॉल्यूशन प्रेजेंट है, सैंपल सॉल्यूशन कलर है। हमें इसमें यह डिटरमाइन करना है कि जो सॉल्यूट है इनमें इनका कंसंट्रेशन क्या है, तो इसके लिए हम विजिबल रेंज की लाइट पास कराएंगे इस क्यूवेट पर, मीन्स सैंपल सॉल्यूशन पर हम विजिबल रेंज की लाइट पास कराएंगे जिसका वेवलेंथ है 400 टू 800 नैनोमीटर, और जो इसमें कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट है वो क्या करेगा कि जो हम लाइट पास कराएंगे तो कुछ लाइट को एब्जॉर्ब करेगा और जितना लाइट को एब्जॉर्ब करेगा उतने ही अमाउंट में यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट रहेगा। तो जब हम इसमें लाइट पास कराएंगे जितना अमाउंट में सॉल्यूट लाइट को एब्जॉर्ब किया हम उसको photo detector means photo cell से डिटेक्ट करेंगे, फोटो सेल से डिटेक्ट करेंगे और वही हमारा क्या रहेगा, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट। मतलब कि ये colorimeter में हमें यही डिटरमाइन करना था कि सैंपल सॉल्यूशन में कितना अमाउंट में कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट है, तो जितना लाइट वो एब्जॉर्ब करेगा हम उसी से डिटरमाइन करेंगे कि हमारे पास कितना इसमें सैंपल सॉल्यूशन में कितना कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट है। It is much useful और helpful in biochemistry and pharmaceutical industries. Means जो colorimeter होता है इसका यूज बहुत हाई लेवल में किया जाता है बायोकेमिस्ट्री लैब में, पैथोलॉजिकल लैब में। मीन्स जो हमारे बायोलॉजिकल कंपोनेंट्स होते हैं इनका यूज मीन्स इनको डिटरमाइन करने के लिए हम colorimeter डिवाइस का यूज करते हैं। Involves quantitative estimation of color. Colorimeter is based on two fundamental laws of photometry. Means जो colorimeter डिवाइस है ये दो फंडामेंटल लॉज पे डिपेंड है, मीन्स उस पर बेस्ड है। First is Beer's law, second is Lambert's law. First law that is Beer's law. According to this law the amount of light absorbed is proportional to the solute concentration present in solution. जो बीयर्स थे इनका ये कहना था कि हमारे पास जो कलर सैंपल सोल्यूशन है, अगर हमें इसमें ये जानना है कि सॉल्यूट का कंसंट्रेशन कितना है, तो हम जितनी अमाउंट में मीन्स जितनी अमाउंट में हम विजिबल रेंज की लाइट पास कराएंगे उस सैंपल सोल्यूशन में उतना ही लाइट वो एब्जॉर्ब करेगा जितना सॉल्यूट का कंसंट्रेशन होगा। Means amount of light absorb is directly proportional to the solute concentration present in solution. Second law is that is Lambert's law. According to this law, the amount of light absorbed is proportional to the length as well as thickness of solution that taken for analysis. जो लैम्बर्ट्स थे इनका ये कहना था कि हमारे पास जो सैंपल सॉल्यूशन है वो इतना ही लाइट एब्जॉर्ब करेगा जितना सॉल्यूशन का लेंथ है। मीन्स सॉल्यूशन की जितनी लेंथ है, मीन्स उनकी जितनी लंबाई है, थिकनेस मीन्स मतलब कि सॉल्यूशन की जितनी मोटाई है, मीन्स जो हमारे पास सैंपल सॉल्यूशन है उसका जितना लेंथ होगा और जितना थिकनेस होगा उतना ही लाइट एब्जॉर्ब करेगा जितना सैंपल सॉल्यूशन का लेंथ या फिर थिकनेस होगा। Means amount of light absorb is proportional to the length as well as thickness of solution that taken for analysis. अब हम बीयर्स और लैम्बर्ट्स के लॉ को कंबाइन करके एक प्रिंसिपल बनाएंगे। मीन्स जो colorimeter है इनका क्या प्रिंसिपल है, हम बीयर्स और लैम्बर्ट के लॉ को कंबाइन करके इनका प्रिंसिपल मीन्स इनका सिद्धांत बनाएंगे। A typical colorimeter is working on the principle of Beer's and Lambert law suggested that. Means जो एक टिपिकल मीन्स जो एक कॉमन colorimeter होता है वो बीयर्स और लैम्बर्ट लॉ के जो सजेशन था इन्हीं के अनुसार वो होता है।
The absorption of light transmitted through a medium is directly proportional to the concentration of medium. मतलब कि इस लॉ का यह कहना था, मीन्स इस प्रिंसिपल का यह कहना था कि हमारे पास जो सैंपल सोल्यूशन है तो वो इतना ही लाइट एब्जॉर्ब करेगा जितना सैंपल सोल्यूशन में, means concentration of medium, means हमारे पास जो सैंपल सोल्यूशन है उसमें जितना अमाउंट में कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट रहेगा उतना ही लाइट वो एब्जॉर्ब करेगा। मीन्स उतनी लाइट की विजिबल रेंज की लाइट को एब्जॉर्ब करेगा जितना हमारे पास सैंपल सोल्यूशन में उसका कंसंट्रेशन है। ये था हमारा बीयर्स और लैम्बर्ट को जब कंबाइन करते हैं तो क्या लॉ बनता है, मीन्स इनका principle. The techniques of use of colorimeter is popularly called colorimetry. Means जो हमारे पास डिवाइस है colorimeter, मीन्स ये हमारे पास डिवाइस या फिर इंस्ट्रूमेंट है, इस टेक्निक्स को हम बोलते हैं colorimetry. And its measurement unit are O D means optical density. और जो colorimetry होती है इनका मेजरमेंट यूनिट होता है optical density means O D. Structurally a typical colorimeter is comprises following components. अगर हम एक टिपिकल मीन्स एक कॉमन colorimeter को देखें तो हमें इसमें ये सभी कंपोनेंट्स दिखाई देंगे। यह डायग्राम एक टिपिकल colorimeter का है। हमें इसमें इनके कंपोनेंट्स के बारे में स्टडी करना है। तो इसमें हमारा फर्स्ट कंपोनेंट है जिसको बोलेंगे लाइट सोर्स। लाइट सोर्स एक मोनोक्रोमेटिक लाइट मीन्स एक ही टाइप की लाइट जो पास कराता हो उसको बोलेंगे मोनोक्रोमेटिक लाइट। इससे हम मोनोक्रोमेटिक लाइट को पास कराएंगे। मीन्स जो विजिबल रेंज की लाइट होती है 400 टू 800 नैनोमीटर की, जिनकी वेवलेंथ रहती है 400 टू 800 नैनोमीटर, इतनी लाइट हम इससे पास कराएंगे। ये एक लो वोल्टेज मीन्स एक लो वोल्टेज टंगस्टन लैंप होता है। लाइट सोर्स के बाद इसमें हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है colorimeter का, जिसको बोलेंगे स्लिट। स्लिट का काम क्या होता है कि अनवांटेड लाइट को प्रिवेंट करता है। मीन्स ऐसी वेवलेंथ की लाइट जिसको हम नहीं चाहते कि हमारे सैंपल सोल्यूशन पे पड़े, मीन्स ऐसी वेवलेंथ की लाइट जो सैंपल सोल्यूशन के लिए नहीं है उस लाइट को प्रिवेंट करने का काम करता है। ये सिर्फ बीम ऑफ लाइट को पास कराता है। स्लिट के बाद इसमें हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है जिसको बोलते हैं कंडेंसर लेंस। कंडेंसर लेंस का क्या काम रहता है कि स्लिट से जो बीम ऑफ लाइट पास हुई है वो उसको कंडेंस कर कर फिल्टर पर पास कराता है। तो ये हमारा कंडेंसर लेंस का काम था। कंडेंसर लेंस के बाद इसमें हमारा नेक्स्ट टाइप है कंपोनेंट का जिसको बोलेंगे फिल्टर। फिल्टर एक ऐसा कंपोनेंट है जो colorimeter में बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है। ये colour glasses means different type की कलर्ड ग्लासेस से ये फॉर्म हुई रहती है। फिल्टर एक सिलेक्टिव वेवलेंथ लाइट को पास कराने में हेल्प करता है और ये जो अनवांटेड वेवलेंथ की लाइट आ रही है सोल्यूशन पर जा रही है वो उसको क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है, जिससे कुछ ही मतलब जो लाइट को हम चाहते हैं कि हमारे सैंपल सोल्यूशन पे जाए उसी लाइट को ये पास कराने देता है और अनवांटेड वेवलेंथ की लाइट को ये एब्जॉर्ब कर लेता है। सिर्फ ये मोनोक्रोमेटिक लाइट मीन्स सिर्फ ये एक ही टाइप की लाइट को ये पास कराता है।
फिल्टर के बाद इसमें हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है colorimeter का, जिसको बोलेंगे क्यूवेट। फिल्टर से जब मोनोक्रोमेटिक लाइट पास होती है तो वो क्यूवेट पर पड़ती है। क्यूवेट को हम बोलते हैं सैंपल होल्डर। इसी में ये कलर सैंपल सोल्यूशन फिल हुआ रहता है क्यूवेट में और ये ग्लास से बनी हुई रहती है। यह इसी में जब वो सॉल्यूट कंसंट्रेशन लाइट एब्जॉर्ब करता है तो उसके बाद फोटोसेल डिटेक्ट करता है कि कितनी लाइट एब्जॉर्ब हुई है। क्यूवेट के बाद हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है colorimeter में, जिसको बोलेंगे फोटोसेल या फिर डिटेक्टर। यह एक फोटोसेंसिटिव प्लेट से फॉर्म हुई रहती है। यह क्या करती है कि मीन्स फोटोसेंसिटिव एलिमेंट क्या करती है कि ये लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। मीन्स जो एब्जॉर्ब हुई है सैंपल सोल्यूशन में, जितनी भी लाइट एब्जॉर्ब हुई है ये इसी को डिटेक्ट करती है। फोटोसेल के बाद colorimeter में हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है जिसको बोलेंगे डिजिटल मीटर या फिर गैल्वेनोमीटर या फिर आउटपुट। ये क्या करता है कि जो भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट हुई फोटोसेल में ये इसको मेजर करता है। मेजर करके ये उस वैल्यू को दिखाता है, मीन्स जितनी एब्जॉर्ब लाइट हुई है उसको ये शो करता है ऑप्टिकल डेंसिटी के फॉर्म में। ये सब कंपोनेंट था colorimeter का और ये सब एक पैनल में कनेक्ट होकर जिसको बोलेंगे, इस इंस्ट्रूमेंट के टेक्निक को बोलेंगे colorimetry. अब हम यह देखते हैं कि हमने जो colorimeter कंपोनेंट्स के बारे में स्टडी किया, हमें इनके बारे में क्या-क्या नोट करना है। तो इसमें हमारा सबसे पहला कंपोनेंट है, मीन्स इसमें हमारा फर्स्ट कंपोनेंट है जिसको हमने बोला है लाइट सोर्स। और source of monochromatic light usually या low voltage tungsten lamp. Means colorimeter में सिर्फ एक ही टाइप की लाइट पास होती है। मीन्स विजिबल रेंज में 400 टू 800 नैनोमीटर की सिर्फ एक ही टाइप की लाइट पास होती है जिसको बोलेंगे मोनोक्रोमेटिक लाइट, यूजुअली या लो वोल्टेज। और जो लाइट होती है वो एकदम लो वोल्टेज की रहती है जिसको हम बोलते हैं टंगस्टन लैंप। लाइट सोर्स के बाद इसमें हमारा सेकेंड टाइप है कंपोनेंट का जिसको बोलेंगे slit. It is adjustable which allows only a beam of light to pass through and it prevents unwanted light. Slit का काम क्या रहता है कि ये अनवांटेड लाइट को प्रिवेंट करती है। मीन्स हमें जिस टाइप की लाइट चाहिए, जिस कलर की लाइट चाहिए, ये सिर्फ उसी टाइप की लाइट को पास कराती है। और ये क्या करता है कि ये सिर्फ बीम ऑफ लाइट को पास कराने में हेल्प करता है। स्लिट के बाद इसमें हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है colorimeter में जिसको बोलेंगे condenser lens. Light after passing to slits fall on condenser lens which keeps for condensation of light. जब लाइट स्लिट से पास होती है, बीम ऑफ लाइट जब स्लिट से पास होगी तो कंडेंसर लेंस आता है। कंडेंसर लेंस का काम रहता है कि जो लाइट आ रही है उसको कंडेंस करे, कंडेंस करके वो उस फिल्टर पर उस लाइट को पास कराती है। कंडेंसर लेंस के बाद इसमें हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है जिसको बोलेंगे filter. It is made of a coloured glasses. ये डिफरेंट टाइप कलर्ड ग्लासेस से फॉर्म हुई रहती है। Filter are used for selecting light of narrow wavelength. Filter क्या काम करता है कि ये वेवलेंथ सिलेक्टर होता है, मीन्स ये एक वेवलेंथ की लाइट ही पास कराने में हेल्प करती है। And it will absorb light of unwanted wavelength. और जो अनवांटेड वेवलेंथ की लाइट होती है जिनको हम नहीं चाहते कि हमारे क्यूवेट हमारे सैंपल सोल्यूशन पर जाए, उस लाइट को ये एब्जॉर्ब कर लेती है। And only allow monochromatic light. Mono means single, chromatic means colour, means ये एक ही कलर, एक ही टाइप की लाइट को ही पास कराती है क्यूवेट सॉल्यूशन पर, इसलिए हम फिल्टर का यूज करते हैं।
फिल्टर के बाद इसमें हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है जिसको बोलेंगे cuvette. Cuvette means sample holder, जिसमें वो अपने सैंपल सॉल्यूशन को फिल करते हैं उसको बोलते हैं cuvette. The monochromatic light from the filter pass through the colour solution placed in a cuvette. Means जो मोनोक्रोमेटिक लाइट जो फिल्टर से पास हुई है वो अब क्यूवेट में जो सोल्यूशन फिल हुई है वो उस पर जाती है। मीन्स जो क्यूवेट में कलर सोल्यूशन फिल है वो उस पर जाती है। Cuvette is made up of glass. जो क्यूवेट होता है मीन्स जो सैंपल होल्डर होता है ये ग्लास से बनी हुई रहती है। क्यूवेट के बाद को डिटेक्टर या फिर फोटोसेल बोलेंगे। It is a photosensitive plate. यह एक फोटोसेंसिटिव प्लेट होती है। Photosensitive element which converts light energy into electrical energy. यह एक फोटोसेंसिटिव एलिमेंट होती है जो लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगा। मीन्स जो हमारे पास सैंपल सोल्यूशन है उसमें जो भी लाइट एनर्जी एब्जॉर्ब हुई रहेगी उसको डिटेक्टर डिटेक्ट करके उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा। Last component of colorimeter that is a digital meter और गैल्वेनोमीटर और output. The electrical signal generated in photocell is measured by galvanometer which display percent transmission and the form of optical density. Means जो गैल्वेनोमीटर होता है जो फोटोसेल इलेक्ट्रिकल सिग्नल को जनरेट किया रहता है ये उसी को मेजर करता है, उसी को ये डिस्प्ले करता है, परसेंट ट्रांसमिशन को डिस्प्ले करेगा in the form of optical density. All this components are set in a panel. जितने भी कंपोनेंट है ये सभी एक पैनल में सेट होते हैं जिसको बोलते हैं colorimetry. मीन्स लाइट सोर्स से मोनोक्रोमेटिक लाइट पास हुई, मोनोक्रोमेटिक लाइट जब पास हुई तो स्लिट पर जब आती है तो एक बीम ऑफ लाइट पास होती है। बीम ऑफ लाइट फिर कंडेंसर लेंस पर आएगी, फिर लाइट क्या होगा, कंडेंस होगा। कंडेंस होने के बाद ये लाइट फिल्टर पर पास होती है। फिल्टर क्या करता है कि एक पर्टिकुलर वेवलेंथ ऑफ लाइट को पास करता है। फिर ये वेवलेंथ लाइट क्यूवेट पर जाता है। क्यूवेट हमारा सैंपल होल्डर है। सैंपल सोल्यूशन से लाइट एब्जॉर्ब होने के बाद ये फोटोसेल मीन्स डिटेक्टर इसको डिटेक्ट करेगा कि कितने अमाउंट में सैंपल सॉल्यूशन से लाइट एब्जॉर्ब हुई। तो क्या करता है, इसको डिटेक्ट किया मीन्स लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा। फिर इसी इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो जनरेट हुआ उसको गैल्वेनोमीटर या फिर आउटपुट एक ऑप्टिकल डेंसिटी मीन्स ओडी में ये एक्सप्रेस करता है। मीन्स इसी वैल्यू को एक्सप्रेस करेगा गैल्वेनोमीटर या फिर आउटपुट। ये सभी कंपोनेंट हमारा था एक टिपिकल colorimeter का। अब हम इसका वर्किंग देखेंगे कि मतलब कि colorimeter का क्या-क्या वर्किंग है। Working methods of colorimeter means जो colorimeter होता है इसका प्रोसीजर क्या-क्या है, अब हम इनके बारे में स्टडी करेंगे। Colorimetry involves following steps. तो colorimetry होती है ये सभी स्टेप्स को इन्वॉल्व करती है। First step that is preparation of blank solution. सबसे पहले तो हम ब्लैंक सॉल्यूशन को प्रिपेयर करेंगे जिसको बोलते हैं डबल डिस्टिल्ड वाटर। सबसे पहले हम डबल डिस्टिल्ड वाटर को प्रिपेयर करेंगे। उसके बाद standard solution. Standard solution means जिसका हमें ओडी मीन्स जिसका हमें ऑप्टिकल डेंसिटी पहले से ही पता है उसको बोलते हैं standard solution means solution of known OD and test solution. जिस सोल्यूशन को हमें टेस्ट करना है उस second point that is switched on instrument and allow to warm up. जब हमने ये सब सोल्यूशन को प्रिपेयर कर लिया उसके बाद हम इंस्ट्रूमेंट को ऑन करेंगे और उसको वार्म करेंगे। मीन्स कुछ देर तक हम उसको वार्म करेंगे।
Colorimeter के वार्म होने के बाद इसके बाद हमारा थर्ड स्टेप आता है जिसको बोलते हैं select the proper wavelength filter. जब हमारा इंस्ट्रूमेंट वार्म हो गया तो हमें उसके बाद एक प्रॉपर वेवलेंथ फिल्टर का यूज करना है, ऐसा फिल्टर जो हमें अपने एक्सपेरिमेंट में, अपने वर्किंग में उसको यूज करना है। Recommended in the experimental procedure. Fourth step that is first of all calibrate instrument with the blank solution on zero reading. Calibrate means हमें अपने इंस्ट्रूमेंट colorimeter को हमें पहले टेस्ट करना होगा, उसको चेकअप करना होगा कि ये सही है कि नहीं सही है। तो उसके लिए हम ब्लैंक सॉल्यूशन को जीरो रीडिंग पर टेस्ट करेंगे। उसके बाद जब हमने ब्लैंक सॉल्यूशन पर टेस्ट कर लिया जीरो रीडिंग पर, उसके बाद हम कैलिब्रेट करेंगे and then calibrate with standard solution. उसके बाद हम स्टैंडर्ड सॉल्यूशन से अपने इंस्ट्रूमेंट को कैलिब्रेट करेंगे, मीन्स उसको टेस्ट करेंगे। उसके बाद finally appearing test solution, standard solution के बाद उसके बाद हम टेस्ट सॉल्यूशन को अप्लाई करेंगे। हमने colorimeter को सबसे पहले कैलिब्रेट किया ब्लैंक सॉल्यूशन पर, मीन्स जीरो रीडिंग पर ब्लैंक सॉल्यूशन को कैलिब्रेट किया। सेकंड में स्टैंडर्ड सॉल्यूशन से कैलिब्रेट किया, मीन्स टेस्ट किया। उसके बाद हमने टेस्ट सॉल्यूशन को colorimeter में अप्लाई किया। Fifth point that is read the absorbance on instrument galvanometer और display meter and find out optical density that is OD and concentration of solute with the help of following formula. Solution को colorimeter में अप्लाई करने के बाद अब हमें गैल्वेनोमीटर में या फिर डिस्प्ले मीटर में एक वैल्यू होगी ऑप्टिकल डेंसिटी के फॉर्म में, उस वैल्यू को हमें नोट करना है। जो वैल्यू हमें ऑप्टिकल डेंसिटी के फॉर्म में शो हो रही है उस वैल्यू को हमें नोट करके इस फार्मूला में यूज करना है। Means concentration of colouring matter in test solution is equal to OD of test solution upon OD of standard solution multiplied by concentration of standard solution per ml multiplied by 100. Means हमें अगर कंसंट्रेशन ऑफ कलरिंग मैटर जानना है टेस्ट सॉल्यूशन में तो हमें उसके लिए OD जो हमें मिला गैल्वेनोमीटर में उसको हमें यहाँ नोट करना है। OD of standard solution, जो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन हमने लिया था उसका OD, concentration of standard solution and multiplied by 100। इस फार्मूला की हेल्प से हम सॉल्यूशन का मीन्स जो हमारा टेस्ट सॉल्यूशन है इसका हम कंसंट्रेशन ऑफ कलरिंग मैटर ये डिटरमाइन कर सकते हैं। यही सब स्टेप है वर्किंग मेथड्स ऑफ colorimeter का। Uses of colorimeter means application of colorimeter. It is used in laboratories and hospitals to estimate biochemical samples such as urine, cerebrospinal fluid, plasma, serum etcetera. Means जो colorimeter इंस्ट्रूमेंट है हम इसका यूज लैब में करते हैं, हॉस्पिटल्स में करते हैं, या जानने के लिए या एस्टिमेट करने के लिए कि हमारे पास जो बायोकेमिकल सैंपल है such as urine, cerebrospinal fluid, plasma, serum, इनका टेस्ट करने के लिए हम colorimeter इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं। Next point that is it is used in the manufacturing of paints. Means जहाँ पर पेंट्स का फॉर्मेशन होता है वहाँ पर भी colorimeter का यूज होता है।
Next point, it is used in textile and food industry. Means जहाँ पर कपड़े का फॉर्मेशन होता है, मीन्स टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, वहाँ पर भी colorimeter का यूज होता है। एंड फूड इंडस्ट्री मीन्स जहाँ पर भोजन मीन्स जहाँ पर फूड का फॉर्मेशन हो रहा है वहाँ पर भी colorimeter इंस्ट्रूमेंट का यूज होता है। Next point that is it is used in the quantitative analysis of proteins, glucose and other biochemical compounds. Means जो हमारे पास बायोकेमिकल कंपाउंड्स है जैसे कि प्रोटीन्स, ग्लूकोज, इन सब का हम क्वांटिटेटिव एनालिसिस करने के लिए मीन्स इस सोल्यूशन में मीन्स जो ये सब बायोकेमिकल कंपाउंड्स हैं इसमें कितना कंसंट्रेशन है इसको जानने के लिए हम colorimeter इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं। Next point, it is use to test water quality. Means water की क्या क्वालिटी है इसको टेस्ट करने के लिए भी हम colorimeter इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं। Next point, it is use to determine the concentration of haemoglobin in the blood. Means हमारे ब्लड में हीमोग्लोबिन का क्या कंसंट्रेशन है इसको जानने के लिए, इसको डिटरमाइन करने के लिए भी हम colorimeter इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं। ये सभी यूज़ था colorimeter का। यूजेस ऑफ colorimeter के बाद इसमें हमारा नेक्स्ट हेडिंग है एडवांटेजेस ऑफ colorimeter. Colorimeter से हमें क्या क्या एडवांटेजेस हो रहा है इनके बारे में हमें स्टडी करना है। It is an inexpensive method, means ये चीप है, मीन्स अनकॉस्टली मेथड है। Widely used in quantitative analysis of color sample, easy to carry and transport. Means जो क्वांटिटेटिव एनालिसिस होता है हमारे बायोलॉजिकल कंपाउंड का, मीन्स हमारे कलर्ड सैंपल्स का, इसके लिए भी colorimeter मीन्स यूज होता है। इजी टू कैरी मीन्स इनको कैरी करना बहुत ईजी है, इनको ट्रांसपोर्ट करना भी बहुत ईजी है। एडवांटेजेस ऑफ colorimeter के बाद इसमें हमारा नेक्स्ट हेडिंग है disadvantages of colorimeter. Means colorimeter का क्या क्या डिसएडवांटेजेस है, अब हमें इनके बारे में स्टडी करना है। Analysis of colourless compounds is not possible. Means जो colorimeter है ये सिर्फ कलर्ड कंपाउंड, मीन्स जो हमारा कंपाउंड होता है इसमें हमारा कलर्ड कंपाउंड होगा उसी को मीन्स ये टेस्ट करेगा। मीन्स हमारे पास जो कलर सैंपल है ये सिर्फ उन्हीं को ही टेस्ट करता है, उन्हीं को ये एस्टिमेट करता है। लेकिन जो हमारे पास कलरलेस कंपाउंड है, मीन्स जिनके पास कोई कलर नहीं है, ऐसे कंपाउंड्स को ये colorimeter टेस्ट नहीं कर पाता, उनको एनालिसिस नहीं कर पाता। Second point of disadvantages of colorimeter that is does not work in IR means infrared and UV means ultraviolet regions. Means जो colorimeter होता है ये सिर्फ विजुअल स्पेक्ट्रम की लाइट पर ही काम करता है, लेकिन ये इंफ्रारेड रीजन या फिर यूवी रीजन्स पर काम नहीं करता है। इसलिए colorimeter को रिप्लेस करके मीन्स एक सोफिस्टिकेटेड फॉर्म आया है जिसको बोलते हैं स्पेक्ट्रोफोटोमीटर। स्पेक्ट्रोफोटोमीटर colorimeter का एक मॉडिफाइड फॉर्म है, मीन्स colorimeter से एक अच्छा फॉर्म है, उससे वेल डेवलप्ड फॉर्म है जिसको बोलेंगे स्पेक्ट्रोफोटोमीटर। उसमें क्या है कि कलरलेस कंपाउंड को भी वो डिटरमाइन करता है, मीन्स कलरलेस कंपाउंड को भी एनालिसिस करता है, लेकिन colorimeter सिर्फ कलर कंपाउंड को एनालिसिस करता है, लेकिन जो स्पेक्ट्रोफोटोमीटर है वो कलरलेस कंपाउंड और कलर कंपाउंड दोनों को ही एनालिसिस करेगा और इसका एक ये काम है स्पेक्ट्रोफोटोमीटर का, जैसे कि colorimeter में सिर्फ विजिबल स्पेक्ट्रम की लाइट को ही डिटरमाइन करता था, मीन्स उसी पर वो काम करता था। लेकिन जो स्पेक्ट्रोफोटोमीटर है वो visible spectrum, UV light means ultraviolet light, infrared region, ये सभी लाइट पर ही काम करता है। मीन्स इसके नेक्स्ट वीडियो में हम स्पेक्ट्रोफोटोमीटर के बारे में स्टडी करेंगे। अभी मुझे कुछ ही समय हुआ है यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हुए। अगर आपको मेरी वीडियो यूजफुल लगती हो तो आप इसको प्लीज़ अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिए।